तो दोस्तों मेरा नाम है राहुल, स्वागत है आपका Technical Work YouTube चैनल पर। दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको ये बताने वाला हूँ, अगर आपके Submersible pump Starter Panel का स्विच ख़राब हो गया है तो उसे आप कैसे ठीक करेंगे या फिर इसका Direct Connection कैसे करेंगे उसके बारे में बताने वाला। अगर आप इसका Direct Connection करते हैं तो यहाँ पर एमसीबी से आप इसे कंट्रोल कर सकते हैं। तो चलिए इसे खोल लेते हैं, उसके बाद इसको चेक करते हैं। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, जब भी हम Starter Panel का कवर खोलते हैं तो हमें ये चेक कर लेना है जितने भी यहाँ पर यहाँ पर वायर कनेक्ट हो रखे हैं उसके कनेक्शन टाइट होने चाहिए, लूज़ नहीं होने चाहिए। क्या होता है, कनेक्शन लूज़ होता है, इसकी वजह से भी हमारी मोटर को प्रॉपर सप्लाई नहीं मिल पाती और हमारी मोटर नहीं चलती है। तो सबसे पहले हमें यही करना है, सारे वायरों को चेक करना है टर्मिनल से, और कहीं भी लूज़ कनेक्शन हो या फिर वायर हीट हो रही है तो उसे काट के दोबारा आपको वहीं पर लगा देना है, जिससे आपका Submersible pump चल जाएगा। बात करते हैं अगर इसका स्विच ख़राब है तो उसे हम कैसे ठीक करेंगे, कैसे रिपेयर करेंगे। तो यहाँ पर देखिए मैंने सप्लाई को कनेक्ट कर दिया है। यहाँ पर स्विच को हमें चेक करना है क्या ये स्विच ख़राब है कि नहीं है। ज़्यादातर क्या होता है, ज़्यादातर Submersible pump में क्या होता है, स्विच ख़राब हो जाता है, जिसकी वजह से हमारा Submersible pump काम नहीं करता। देखिए यहाँ पर स्विच ऑन कर दिया और जैसे मैंने एमसीबी ऑन करी तो यहाँ पर क्या है, मोटर यहाँ पर लोड नहीं ले रहा है, एम्पियर मीटर में जीरो शो कर रहा है। तो इससे हमें पता चलता है कि हमारा जो ये स्विच है वो ख़राब हो चुका है। अब बात करते हैं हमें पता कैसे चलेगा कि इसका जो स्विच है वो ख़राब हो गया है, जल गया है। तो उसे चेक करने के लिए हमें क्या करना है, एक वायर का टुकड़ा ले लेना है और यहाँ पर मैंने इसकी सप्लाई को ऑन कर रखा है और एमसीबी को भी ऑन कर रखा है। हमें क्या करना है, इस वायर के टुकड़े से यहाँ पर जो आपको वायर के दो टर्मिनल दिखाई दे रहे हैं, एक ऊपर एक नीचे, इन दोनों को इस वायर के द्वारा टच करना है। जैसे हम टच करेंगे क्या है, सप्लाई क्या है, नीचे वाले टर्मिनल से ऊपर वाले टर्मिनल में मिल जाएगी। और देखिए यहाँ पर जैसे मैं टच किया, यहाँ पर जो एम्पियर मीटर है इसमें रीडिंग शो करने लगी। इसका मतलब हमारा Submersible pump चल गया था। इसका मतलब हमारा जो ये स्विच है ख़राब हो गया है। तो यहाँ पर मैंने सप्लाई को निकाल लिया। हमें क्या करना है, इसको डायरेक्ट करने के लिए हमें क्या करना है, इन दोनों वायरों को यहाँ से निकाल लेना है और इन दोनों को एक साथ जॉइंट करके अच्छी तरह से टेप लगा देना है। या फिर आप इस स्विच को चेंज करना चाहते हैं चेंज कर सकते हैं। आप किसी भी इलेक्ट्रिकल शॉप से जाके इस स्विच को ला के यहाँ पर लगा सकते हैं। और बाकी जो आपको ये दो वायर दिखाई दे रहे हैं, जैसे वायर इसमें कनेक्ट थे वैसे ही कनेक्ट कर देना है। अब यहाँ पर मैंने इसको डायरेक्ट करने के लिए क्या किया, इन दोनों वायरों को एक साथ जॉइंट कर दिया है। तो इससे क्या होगा, जो स्विच की सप्लाई है वो डायरेक्ट हो जाएगी और जो यहाँ पर हमें ऑन ऑफ का जो कंट्रोल करना है वो एमसीबी से हम कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर मैंने अच्छी तरह से टेप लगा दिया जिससे कि इसकी वायर बॉडी से टच ना हो। और यहाँ पर हम इसे ऑन करके चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैं इसकी सप्लाई को कनेक्ट कर देता हूँ। तो यहाँ पर मैंने इसके प्लग को लगा दिया है और यहाँ पर स्विच को ऑन कर देते हैं। तो यहाँ पर क्या है, देखिए यहाँ पर स्विच ऑन है। स्विच ऑन ऑन रहे या ऑफ रहे इससे कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि इसकी सप्लाई को हमने डायरेक्ट कर दिया है। तो चलिए अब इसके एमसीबी को ऑन करके चेक करते हैं। देखिए जैसे एमसीबी ऑन करी, एम्पियर मीटर में रीडिंग शो करने लगी। अगर इसके स्विच को ऑफ कर देते हैं तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, जो भी कंट्रोल करेगा वो एमसीबी करेगा यहाँ पर।
क्या होता है, हम Submersible pump ज़्यादा देर तक चलाते हैं, लोड की वजह से क्या होता है, इसका जो स्विच होता है ख़राब हो जाता है। अगर हम स्विच के Direct Connection भी कर देते हैं तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, हम यहाँ पर एमसीबी से ऑन ऑफ कर सकते हैं। ये भी एक सेफ्टी डिवाइस है, अगर कोई मोटर में प्रॉब्लम होती है तो ट्रिप हो जाएगी। तो देखिए हम टंकी पे आ चुके हैं, यहाँ पर आपको टंकी में पानी भरता हुआ दिखाई दे रहा है। तो दोस्तों इसी तरह आप भी अपने Submersible pump के Starter Panel को रिपेयर कर सकते हैं, स्विच के कनेक्शन को डायरेक्ट कर सकते हैं। अगर आपको अपने Starter Panel को रिपेयर करने में प्रॉब्लम आ रही है या फिर इसके स्विच के कनेक्शन को डायरेक्ट करने में प्रॉब्लम आ रही है, इसके अलावा कोई प्रॉब्लम है तो आप Comment करके पूछ सकते हैं। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ इस वीडियो को Like कर देना। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को Subscribe कर देना और इस बेल आइकन को भी प्रेस कर देना, जिससे मेरी आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।